नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में ही। दोस्तों, आज हम कुछ ये जो पेंट के डिब्बे आपको दिख रहे होंगे, ये पाँच पाँच लीटर के, पाँच या चार लीटर के पेंट के डब्बे हैं तो इनके प्लांटर बनाएँगे। तो घर में ही ये जो पेंट बचा हुआ था, मैंने वही पेंट यूज़ किया है। आप अपने पसंद का कोई भी पेंट यूज़ कर सकते हैं, हमारा यही कलर बचा हुआ था तो मैंने सोचा इसको यूज़ कर लेती हूँ। तो चलिए अब मिलते हैं पेंट करने के बाद। तो यहाँ मैंने इनमें सब में पेंट कर लिया है और होल भी कर लिया है सब में। आप भी किसी चीज़ की सहायता से होल कर सकते हो। मैंने भी कर लिया है। तो इन सब पेंट के डब्बों में मैंने पेंट कर लिया है। और आगे मैं इनमें पहले डायरेक्ट इमोजी नहीं बनाती हूँ, मैं पहले पेंसिल से ड्रॉ कर लेती हूँ। पता चलता है किसी की आँख कहीं चली गई, किसी की नाक कहीं चली गई, <laughs> कुछ गलत हो गया तो। तो अब मैंने वो कर लिया। वैसे तो इसकी आइज़ ब्लैक होनी चाहिए थी, लेकिन मेरे पास ब्लैक कलर है नहीं, तो इसलिए मैंने ब्लू से ही बना दी। मतलब कुछ भी कलरफुल कुछ भी बना दो जो आपको आता है। तो मैंने ब्लू से ही बना दी। मेरे पास ब्लू कलर बचा हुआ है और ये वो कलर है जो मैंने पॉट में कलर मंगाया था करने के लिए टेराकोटा का, ये वही कलर बचा हुआ था, तो मैंने इसी से ही आइज़ बना दी। सबकी आइज़ मेरी ब्लू ही होगी और क्योंकि ब्लैक कलर है नहीं इसलिए। और इसके अंदर मैंने ये, मैंने कहा थोड़ा चमकेगा ये, तो मैंने ये पीला रंग भर दिया है। तो मैंने कहा इसकी आँखें कुछ चमक जाएंगी। तो आप आ, कुछ भी बना सकते हो, कोई और कुछ और ड्रॉ कर सकते हो। मैंने तो ये कर दिया, मैंने कहा अच्छा लगा। इमोजी भी अच्छे लगते हैं ना, और डॉट डॉट भी कर सकते हो। और इसके लिप्स हम रेड कलर से कर देंगे। रेड कलर मेरे पास काफ़ी बचा हुआ है। रेड भी ये टेराकोटा का ही कलर है, जो ये टेराकोटा के कलर आते हैं, मैंने वो पॉट में करने के लिए मंगाए थे, तो वही कलर बचा हुआ है ये। तो ये जो प्लांटर्स बने हैं ना, ये मतलब आपको पता ही है कि पाँच लीटर के प्लांटर्स हैं, तो अच्छा साइज़ है इनका प्लांट, मतलब कोई भी प्लांट लगाएंगे ना तो सही है, मतलब अच्छे से हो जाएंगे प्लांट। और यहाँ पे ये छोटा सा एक लीटर का पेंट का डब्बा और था, तो मैंने इसमें भी बना दिया है ये इमोजी सा। और वहाँ पे वो पाँच लीटर का एक डिब्बा था जिसमें जेड लगा हुआ है, तो उसमें भी मैंने कर दिया। देखने में थोड़ा खूबसूरत से लगते हैं अगर इस तरह से बना दो। ऐसे तो प्लेन भी रहेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर हम छोटे छोटे थोड़ा कलर कर देते हैं कुछ, तो थोड़ा थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं तो काफ़ी सुंदर लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। अब ये इस तरह से करने के बाद अच्छे लग रहे हैं दोनों, देखो एक जैसे हैं ना, बिल्कुल सुंदर लग रहे हैं। और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। अब इसमें भी कोई प्लांट लगा दूँगी मैं, शायद जैड ही लगाऊँगी। अब यहाँ हो गए मेरे सारे इमोजी बन गए हैं सब में। तो आप बताना आपको कैसे लगे ये। अब मैं इसमें प्लांट लगाऊँगी। प्लांट मैं कौन से लगाऊँगी मैं आपको अभी आगे बता दूँगी।
और यहाँ मिट्टी भर दी है मैंने इन सब में, गोबर की खाद मिला के ही मिट्टी भरी है। और लाइट वेट बनाने के लिए मैं भी प्लांट लगाऊँगी तो थोड़ी मिट्टी तब भरूँगी। लाइट वेट बनाने के लिए मैंने नीचे इसके काफ़ी मतलब सूखी पत्तियाँ डाली हुई हैं। तो अब मैं बताऊँगी कि आपको मैं इसमें कौन से प्लांट लगाऊँगी। और यहाँ पे मेरे ये बेलें भी हो गई हैं जो मतलब मैंने बोई थी, एक दो ख़राब हो गई हैं। इनमें वो लाल वाले छोटे उड़ने वाले कीड़े लग रहे हैं। तो ये वो बेलों का रिज़ल्ट है। ये जो गर्मियों के पौध मैंने बोई थी ना, ऑनलाइन मंगाई थी, ये वो पौध हैं, ये उसका रिज़ल्ट है और ये सही हो गई है। यही पौध मैं अब उनमें लगाऊंगी। यहाँ पे ये हॉली हॉक्स लग रहा है मुझे और इसके पत्तियों से मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये किस चीज़ की पौध है। और यहाँ पे भी हो गई है पौध। जीनिया तो मैंने काफ़ी सारी लगा दी है, तो ये लगाऊंगी मैं, लेकिन ये बहुत छोटी है और समझ में भी नहीं आ रहा है कि ये कौन से पौध हैं। तो इन पौधों को लगाऊंगी मैं इन पॉट में, थोड़ा बड़ी हो जाएं तब। आप चाहो तो इनमें वो प्लांट भी लगा सकते हो जो हैंग करते हैं, तो वो ऐसे लगेंगे जैसे इनके बाल होंगे। जैसे वेंडिंग ट्यूब लगा सकते हो, टर्टल वाइन लगा सकते हो, और वो पर्पल इंच आती है ना जो मतलब ऐसे बिल्कुल वैसे हो जाती है, वो तो सेम ऐसे लगेगी जैसे इसके बाल ही हों। तो कुछ और प्लांट भी लगा सकते हो, लेकिन अभी मेरी गर्मियों की बहुत बहुत ज़्यादा है तो मैं वही मतलब सोच रही हूँ कि सीजनल ही लगाऊँ इसमें। तो दोस्तों बताना आपको कि मेरे ये क्यूट क्यूट से प्लांटर कैसे लगे। मुझे तो अच्छे लग रहे हैं, आपको कैसे लगे ज़रूर बताना। और इस तरह आपके घर में भी कुछ हो ना रखे हुए तो आप ऐसे बना सकते हैं और उनमें प्लांट लगा सकते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि कुछ ही दिन चलेंगे, काफ़ी टाइम चल जाते हैं ये, और देखने में भी खूबसूरत लगते हैं। थोड़ा हम कलर पेंट कर देते हैं तो देखने में भी खूबसूरत लगते हैं। तो आप ज़रूर बताना कि आपको कैसे लगे। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और आपके प्यार और स्नेह के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप जो मुझे इतना प्यार देते हैं, सपोर्ट करते हैं, उसके लिए मैं आपके दिल से आभारी हूँ।